आप सभी का स्वागत करते हैं एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel college update by Ajit Buxar के इस यूट्यूब चैनल में। तो आज इस वीडियो के माध्यम से बात करेंगे वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय आरा का स्नातक पार्ट टू एग्जाम फॉर्म को लेकर सत्र का बात करें, जिनका भी नामांकन 2018 से 2021 वाले सत्र में हुआ है, उनका एग्जाम फॉर्म रेगुलर कैटेगरी में भरा जाएगा। यानी जो भी छात्र 2018 से 2021 में हैं और वो छात्र पास हैं या फेल हैं या प्रमोटेड हैं, तो उनका एग्ज़ाम फॉर्म स्नातक पार्ट टू का रेगुलर में भरा जाएगा। और जो छात्र का 2016 से 19 है, 2017 से 2020 है और एग्ज़ाम छोड़ दिए हैं, तो उनका फॉर्म किस में भरा जाएगा, चलिए इस वीडियो के माध्यम से आपको हम बता देते हैं। 2017 से 2020 के प्रमोटेड छात्र बहुत ही इंतज़ार कर रहे थे कि प्रमोटेड का फॉर्म कब फिलअप होगा। तो दो दिनों से बता रहे थे कि दो तीन दिन वेट कर लीजिए। जितने भी छात्र हमारे पास कॉल कर रहे थे, इस बार स्नातक पार्ट टू का फॉर्म भरने में बहुत छात्र परेशान हैं, जिनका भी फॉर्म फिलअप नहीं हो रहा है। लगभग नहीं तो सत्तर प्रतिशत छात्र परेशान थे प्रमोटेड को लेकर, और टोटली फीसदी बोला जाए तो अस्सी परसेंट छात्र परेशान थे पेमेंट को लेकर, उनका फॉर्म फिलअप नहीं हो रहा था। चलिए इस वीडियो के संपूर्ण जानकारी बताते हैं, क्योंकि बहुत से छात्र जो कॉल कर रहे थे तो बता रहे थे कि दो तीन दिनों का इंतजार कर लीजिए, सब सही हो जाएगा धीरे धीरे। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि प्रमोटेड का लिंक ओपन हो चुका है, जो भी छात्र प्रमोटेड हैं। इससे पहले जो भी छात्र इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप सभी को बता दें कि विश्वविद्यालय आरा का जो भी जानकारी होता है इसी चैनल के माध्यम से ऑफिशियली जानकारी आपको दिया जाता है। अब चलिए आपको बताते हैं सबसे पहले कि Left स्टूडेंट कौन से हैं, ई Ex स्टूडेंट कौन है और प्रमोटेड स्टूडेंट कौन है और रेगुलर स्टूडेंट क्यों कौन है, क्योंकि ये सबसे डाउट है सभी छात्रों का कि हम रेगुलर में भरें या हम किस में भरें। तो सबसे पहले आप यहाँ पे सर्च करेंगे VKSU, आपके सामने स्क्रीन पर यहाँ पे सर्च कर रहे हैं vksu exam dot in, इसी पर आप सभी का स्नातक पार्ट टू का एग्जाम फॉर्म ऑनलाइन हो रहा है, क्योंकि वेबसाइट सही हो चुका है और वेबसाइट थोड़ा स्लो काम कर रहा है। तो सबसे पहले आपको vksu exam dot in पर आपको क्लिक करेंगे और सभी छात्र अभी तक फॉर्म फिलअप नहीं किए हैं तो जल्दी से आप सभी अब अपना एग्जाम फॉर्म फिलअप कर लीजिए। और जिनका भी गलती हुआ है किसी भी फॉर्म को भरने में तो उनका भी निदान बताएंगे कि उनका फॉर्म का सुधार कैसे होगा। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि लिंक स्लो है और साइट खुल रहा है, तब तक हम बता देते हैं कि जिनका भी त्रुटि हो गया है, फॉर्म भर लिए है तो प्रिंट निकाल लीजिए। प्रिंट निकालने के बाद आपको क्या करना है कि विश्वविद्यालय आरा चले जाना है साइंस भवन में। वहाँ पर जाने पर भी बहुत से छात्रों का जो कमेंट्स आ रहा था, कॉल आ रहा था कि सर साइंस भवन आए हैं लेकिन हम लोग का सुधार नहीं हो रहा है। वहाँ से बोला जा रहा है कि आप कॉलेज में चले जाइए, आप कॉलेज में ही सुधार होगा।
तो बता दें कि अभी तक कॉलेज को लॉगिन आईडी पासवर्ड नहीं दिया गया है सुधार करने का, लेकिन विश्वविद्यालय आरा सभी कॉलेजों को देगा कि आप सभी कॉलेज के प्रिंसिपल यानी कंप्यूटर इंचार्ज को लॉगिन आईडी पासवर्ड मिल जाएगा और जैसे ही कंप्यूटर सेंटर को लॉगिन आईडी पासवर्ड मिल जाएगा यानी कॉलेज में लॉगिन आईडी पासवर्ड मिल जाएगा तो आप सभी कॉलेज में जाकर जो भी त्रुटि है, गलती है, सुधार करवा सकते हैं। यानी कि आप सभी इंतज़ार कीजिए दो तीन दिन और, और कॉलेज को यदि लॉगिन आईडी पासवर्ड मिल जाता है तो आप आसानी से कॉलेज में जाकर सुधार करवा सकते हैं। यदि आपको जल्दी है तो आरा साइंस भवन में जाकर सुधार करवा लीजिए, क्योंकि बहुत से छात्रों का वहाँ पर भी भीड़ है, तो भीड़ के कारण कॉलेज को लॉगिन आईडी पासवर्ड दे दिया जाएगा और कॉलेज में भी आप जाकर दो तीन दिनों के बाद सुधार करवा सकते हैं। चाहे आपका डेट ऑफ बर्थ गलती हो, चाहे सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन गलती हो, यानी कोई भी त्रुटि हो तो कॉलेज में जाकर दो तीन दिनों के बाद सुधार करवाएंगे, लेकिन कॉलेज का लॉगिन आईडी पासवर्ड मिलने के बाद। अब देखिए, अब आपको इस वीडियो के माध्यम से समझाते हैं कि regular promoted left, regular promoted left ये क्या कहलाता है। तो सबसे पहले आपको थ्री डॉट में आना है, एग्जामिनेशन फॉर्म का आप लिंक देख रहे हैं, एग्जामिनेशन फॉर्म पे क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पे दो ऑप्शन दिख रहा है। यूजी रेगुलर यहाँ पे प्रमोटेड था, हटा दिया गया है क्योंकि प्रमोटेड का जो लिंक था ओपन नहीं था। आप यहाँ पे देख रहे हैं कि UG left out, Ex student promoted, ये तीन ऑप्शन है। तो क्या है तीन ऑप्शन आपको हम बता देते हैं। देखिए, सबसे पहले फॉर्म फिलअप हो रहा है 2018 से 21 का। 2018 से 21 का जितने भी छात्र पास हैं या फेल हैं या प्रमोटेड हैं, यानी 2021 के छात्र यदि आप हैं तो आपको यूजी रेगुलर पर क्लिक करके फॉर्म को फिलअप करना है। यानी अब बात करते हैं जो भी छात्र दूसरे सत्र का है, यानी 2018 से 2021 के नहीं है, तो आपको आना है इसमें UG left out Ex student promoted पर। अब आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस इंटरफेस को ओपन होने दीजिए क्योंकि लिंक यहाँ पे स्लो काम कर रहा है। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि थोड़ा सा पाउज करते हैं वीडियो को। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि लिंक स्लो काम कर रहा है विश्वविद्यालय आरा का। अब आपको यहाँ पे आना है। नीचे आने के बाद Left आउट किनको सेलेक्ट करना है, ई एक्स किसको सेलेक्ट करना है, प्रमोटेड किसको सेलेक्ट करना है, चलिए इस वीडियो के माध्यम से वो भी बता देते हैं। वीडियो को शेयर कीजिएगा क्योंकि विश्वविद्यालय आरा का जो भी जानकारी होता है आपको इस चैनल के माध्यम से देते रहते हैं और कॉल भी रिसीव होता है, सभी का जानकारी हम देते रहते हैं। Left आउट में वो छात्र भरेंगे जो छात्र पार्ट टू का एडमिशन लिए थे, पार्ट टू का एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप किए थे, लेकिन पार्ट टू का एग्जाम नहीं दिए थे एक भी सब्जेक्ट का।
यानी आप समझ लिए हैं कि पार्ट टू का एग्ज़ाम आप नहीं दिए हैं, छोड़ दिए थे, 2018 से 21 सत्र के छात्र नहीं हैं, यानी 2017 हैं, 2016 हैं, तो आप पार्ट टू का एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो Left आउट में आप आकर भर सकते हैं। इसके बाद जो छात्र का यानी फेल हो चुके हैं, जैसे कि दो पेपर का एग्ज़ाम दिए हैं, तीन पेपर का एग्ज़ाम नहीं दिए हैं, यानी वो छात्र फेल हो गए हैं, यानी आप एक पेपर दिए हैं, चार चार पेपर का एग्ज़ाम नहीं दिए हैं, यानी पेपर कुछ दिए हैं कुछ छोड़ दिए हैं, तो आप ई एक्स स्टूडेंट में आप फॉर्म को फिलअप करेंगे। जो छात्र पहली बार स्नातक पार्ट टू का एग्जाम दे रहे हैं, यानी स्नातक पार्ट टू का एग्जाम देने से वंचित रह गए हैं, छोड़ दिए हैं, एडमिट कार्ड जारी नहीं हुआ, कहीं कहीं जाने से छूट गया, एक दो एग्जाम दिए हैं तो आप Left ई एक्स में भरेंगे। यदि कोई भी पांचों सब्जेक्ट का नहीं दिए हैं तो Left आउट में भरेंगे। नेक्स्ट अब प्रमोटेड में कौन सा छात्र भरेंगे, तो 2017 से 2016 में आप एग्जाम पांचों सब्जेक्ट का दिए हैं। आप यहाँ पे देखिए, फर्स्ट में जो एग्जाम नहीं दिया है, सेकेंड में कुछ दिया है कुछ छोड़ दिया है, थर्ड में यहाँ पे पांचों एग्जाम दिया है लेकिन अंक कम आ गया है, प्रमोटेड हो गए हैं। अब आप यहाँ पे समझ गए हैं, तीनों समझ गए। कमेंट कीजिएगा कि हाँ सर तीनों का भाषा हम समझ गए, आज तक समझ में नहीं आ रहा था। कमेंट सेशन में अपना राय जरूर दीजिएगा। लेट आउट Left आउट में वैसे छात्र जो पांचों सब्जेक्ट का एग्जाम नहीं दिए हैं वो भरेंगे। ई एक्स में वैसे छात्र जो पांच सब्जेक्ट होता है उसमें से दो का एग्जाम दिए हैं, तीन का एग्जाम नहीं दिए हैं और फेल हो गए हैं, वैसे छात्र भरेंगे। और प्रमोटेड में वैसे छात्र जिनका अंक कम आ गया है, अंक कम आ जाने के कारण प्रमोटेड हो गए हैं, तो प्रमोटेड का इंतजार था। चलिए प्रमोटेड पर करते हैं क्लिक। इसके बाद डिग्री पार्ट टू का फॉर्म फिलअप हो रहा है और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे दर्ज करेंगे। तो चलिए रजिस्ट्रेशन नंबर भी यहाँ पे दर्ज कर लिए हैं और दर्ज करने के बाद यहाँ पे रोल नंबर दर्ज करेंगे। फॉर्म को आसानी से फिलअप कीजिए, सुबह फिलअप कीजिए, रात को फिलअप कीजिए, क्योंकि साइट स्लो काम कर रहा है। बीच में पेमेंट करेंगे फंस जाएगा, आपको बड़ा परेशानी होगा। इसके बाद महाविद्यालय का नाम दर्ज करेंगे, जिस कॉलेज से आप हैं, जिस कॉलेज में एडमिशन हुआ है उसी कॉलेज का आपको नाम दर्ज करना है। ये नहीं कि टैग वाले का नहीं, जिस कॉलेज में आपका एडमिशन पहले हुआ था उसी कॉलेज का नाम दर्ज करना है। इसके बाद पाठ्यक्रम पे आना है। पाठ्यक्रम पे आने के बाद यहाँ पे बीए और बीएससी का ही ऑप्शन है, कॉमर्स का ऑप्शन अभी लिंक एक्टिवेट नहीं हुआ है। तो चलिए यहाँ पे बीए बीएससी चूज कर लीजिएगा। बीएससी और चूज करने के बाद अपना नाम डालिएगा, फादर्स नेम डालिएगा, नाम डालिएगा, फादर्स नेम डालिएगा, जो भी डालिएगा कैपिटल डालिएगा। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं कि अजीत है तो ए जे आई टी बड़ा में डालिएगा। इसके बाद लास्ट में स्पेस दीजिएगा, के यू एम ए आर ऐसे फिलअप कीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट आप मदर्स नेम डालिएगा। मदर्स नेम डालने के बाद जन्म तिथि यहाँ पे सेलेक्ट कीजिएगा। यहाँ पे जन्म तिथि सेलेक्ट करने के बाद ईमेल आईडी डालिएगा। ईमेल आईडी आप यहाँ पे डालने के बाद मोबाइल नंबर डालिएगा। इसके बाद अपना जेंडर यहाँ पे सेलेक्ट कीजिएगा। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद वर्ग यानी कैटेगरी सेलेक्ट कीजिएगा। जेंडर आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं मेल फीमेल, कैटेगरी हिंदू, यहाँ पे B C one, B C two, S C S T का।
जनरल का तीन सौ पंचानवे और आप ओबीसी हैं बीसी वन बीसी टू तो दो सौ पंचानवे और एस सी एस टी का एक सौ पंचानवे रुपया लगेगा। इसके बाद जो भी आपका धर्म है, धर्म सेलेक्ट कीजिएगा। धर्म सेलेक्ट करने के बाद फुल एड्रेस जो है एड्रेस दर्ज कीजिएगा। एड्रेस दर्ज करने के बाद यहाँ पे फोटो और सिग्नेचर का वीडियो डाल देंगे कि आप क्रॉप कैसे करेंगे। फोटो सिग्नेचर का वीडियो देख लीजिए। क्रॉप करने के बाद आप चूज फाइल पे जाकर उस फोटो को सेलेक्ट कीजिएगा। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे आना है। नीचे आने पर बहुत से छात्र जो गलती कर रहे हैं, यहीं पर गलती कर रहे हैं। आपका जो ऑनर्स सब्जेक्ट है, दो सब्जेक्ट था, ऑनर्स मतलब मेन सब्जेक्ट, आपको यहाँ पे एक ही सेलेक्ट करना है। यहाँ पे देख रहे हैं ऑनर्स में जैसे कि आपका मैथ ऑनर्स है तो मैथ सेलेक्ट कर लीजिए, और जो सब्सिडरी में दो सब्जेक्ट होता है दो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। जैसे मैथ ऑनर्स है तो यहाँ पे आपको फिजिक्स का ऑप्शन आपको यहाँ पे दर्ज करना पड़ेगा, क्योंकि आपका यहाँ पे फिजिक्स कर लिए और यहाँ पे केमिस्ट्री कर लिए। यहाँ पे देख रहे हैं कि केमिस्ट्री कर लिए, और इसके बाद यहाँ पे रचना में जिनका भी सौ मार्क्स का है रचना, तो रचना कर देंगे सौ मार्क्स। यदि फिफ्टी फिफ्टी का है, फिफ्टी इंग्लिश फिफ्टी हिंदी, तो यहाँ पे दोनों में डाल दीजिएगा। सौ मार्क्स का है तो यहाँ पे ब्लैंक छोड़ देना है। अब नेक्स्ट आपको बढ़ना है। नेक्स्ट बढ़ने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है कि सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका पूरा डिटेल्स जो आप भरे हैं वहाँ पे आपका डिटेल्स आ जाएगा। डिटेल्स आने के बाद आपको क्या करना है कि सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद चलिए यहाँ पे नेक्स्ट प्रोसेस आपको आपको पूरे डिटेल्स में। छात्र हमसे बोले थे फ़ोन पर कि सर जब भी प्रमोटेड का लिंक ओपन हो जाएगा तो आप फॉर्म को फिलअप करके बता दीजिएगा। तो चलिए आज हम बता देते हैं ये भी। तो आप सबसे पहले यहाँ पे प्रमोटेड दर्ज कीजिएगा, डिग्री टू, रोल नंबर, पंजीयन संख्या डालने के बाद जो आपका कॉलेज है, कॉलेज यहाँ पे देख रहे हैं बीए ऑनर्स कर लिए हैं, बीएससी ऑनर्स जो भी बता दिए हैं। सबसे पहले यहाँ पे नाम, father's name, mother's name, date of birth भी सेलेक्ट कीजिएगा। डेट ऑफ बर्थ के बाद ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, इसके बाद आप यहाँ पे देख रहे हैं मेल फीमेल जो आपका कैटेगरी है हिंदू, आप यहाँ पे एड्रेस दर्ज कीजिएगा, फ़ोटो चूज कीजिएगा, इसके बाद सिग्नेचर डालिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको सब्जेक्ट में सेलेक्ट करना है कि आपका सब्जेक्ट किस सब्जेक्ट का एग्ज़ाम प्रमोटेड में देना चाहते हैं। तो यदि आपका सब्सिडरी में क्रॉस लगा है तो एक में लगा है तो एक भरिएगा, दोनों में लगा है तो दोनों को भर दीजिएगा। यदि आपका ऑनर्स में अंक कम आ गया है तो ऑनर्स में आपका दोनों सब्जेक्ट का एग्ज़ाम देना होता है, तो आप ऑनर्स यहाँ पे दर्ज करेंगे तो आप दोनों ऑनर्स का एग्ज़ाम देंगे। यानी ऑनर्स में आपका एक भी सब्जेक्ट में प्रमोटेड है तो दोनों ऑनर्स का आप एग्ज़ाम देंगे। तो यहाँ पे ऑनर्स चूज करके आपको छोड़ देना है। सब्सिडरी में इनका इकोनॉमिक्स में सिर्फ लगा है तो इकोनॉमिक्स दर्ज कर लिए हैं, और यहाँ पे दर्ज करने के बाद सब यहाँ पे देख रहे हैं कि खाली है। खाली होने के बाद यहाँ पे एक बॉक्स देख रहे हैं, बॉक्स पे आपको क्या करना है कि क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको अब सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट हो जाने के बाद आपका जो भी डिटेल्स है आपकी स्क्रीन पर आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे देख रहे हैं कि साइट एरर हो चुका है। सबमिट करेंगे तो पूरे डिटेल्स में आपका आ जाएगा। और यहाँ पे पेमेंट कर देंगे और कैफ़े पे चले जाएगा, वहाँ पे नेट अच्छा चलता है, वहाँ पे आप भरवा लीजिएगा। कोई भी त्रुटि होता है तो वीडियो में कमेंट छोड़िए। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।